हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video में हम जानने वाले हैं तीन ऐसे mutual fund के बारे में जो कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर return दे रहे हैं। कहने का मतलब है अगर आप एक लाख रुपए लगाते हैं और अगले ही साल उन रुपए की जो वैल्यू है वो वहाँ पर आपको डेढ़ लाख देखने को मिलती है, तो समझ सकते हैं कि आपको यहाँ पर 50 से इक्यावन बावन परसेंट तक का यहाँ पर return देखने को मिलेगा, जो कि मैं आपको इन तीन mutual fund के बारे में बताने वाला हूँ। और तीनों mutual fund बहुत ही अच्छे हैं, जो कि मैंने खुद से भी अपना पैसा उसमें इन्वेस्ट कर रखा है, तो वो भी आपको इस video में लाइव प्रूफ देखने को मिलेगा। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पर आ गया हूँ अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले जो mutual fund आ जाता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं Invesco India contra fund direct growth, तो जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसी के साथ में हम यहाँ पर इसे थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हैं। यहाँ पर जो देख सकते हैं, पहले तो हम एक साल की देखते हैं कि एक साल में इसने कितना return दिया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एक साल में इसने इक्यावन पॉइंट सत्तानवे का return दिया है, तो कहने का मतलब है इसने बावन परसेंट तक का लमसम यहाँ पर return दिया है, ठीक है। इसी के साथ में आप यहाँ पर छह मंथ में भी देख सकते हैं, एक मंथ में भी देख सकते हैं। पर मैं आपसे कहूँगा आप छह मंथ या फिर एक मंथ अगर आप सोच के इसमें पैसे को इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो आप इन्वेस्ट ना करें, ठीक है, क्योंकि mutual fund में अगर आप एक साल या फिर एक साल से अधिक के लिए यहाँ पर पैसे को निवेश कर रहे हैं तभी आपको इसमें प्रॉफिट देखने को मिलेगा, अन्यथा आपको इसमें प्रॉफिट देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसकी एनए भी देख सकते हैं और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि इसमें आपको कम समय में यानी कि एक साल से कम समय के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको इसमें प्रॉफिट देखने को क्यों नहीं मिलेगा। इस पर मैंने हालांकि पहले video बना दी है कि अगर आप कम समय के लिए करते हैं तो आपको इसमें नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो यहाँ पर एनएबी की बात कर लेते हैं। यहाँ पर 18 अक्टूबर को 2024 में इसकी जो एनएबी है अपडेट हुई है। एनएबी क्या होती है, जैसे कि एनएबी जो mutual fund यहाँ पर जब भी लॉन्च होता है उसके अंदर कुछ पैसे को ऐड किया जाता है और उन्हीं पैसों से उनकी एनएबी को बना दिया जाता है दस रुपए के हिसाब से, ठीक है। तो आप उन्हें एक यूनिट भी बोल सकते हैं। अब वो यूनिट चाहे जब भी mutual fund launch हो रहा है तो उसके अंदर जितना पैसा होगा ऐड हुआ हुआ तो उसी से यानी कि दस रुपए के हिसाब से एनएबी बना दी जाएंगे। वो एनएबी चाहे आपकी एक हज़ार सही चाहे दस हज़ार सही, ठीक है, फिर वो एनएबी फिर घटा बढ़ी नहीं होंगी, पर उनके जो प्राइस हैं वो ऊपर नीचे होते रहेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जब भी ये mutual fund यहाँ पर लॉन्च हुआ होगा तो इसकी एनएबी है वो दस रुपए के हिसाब से होगी, पर अब यहाँ पर एक सौ साठ पॉइंट तीस पैसे की एनएबी हो गई है। यहाँ पर एसआईपी की बात कर लेते हैं। जो लोग यानी कि एक ही बार में पैसे को इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं, यानी कि लमसम अमाउंट ऐड नहीं कर सकते हैं, पर वो चाहते हैं कि हम ऐसी कोई जगह पैसे को इन्वेस्ट करें जैसे कि सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये या फिर पाँच हज़ार रुपये, ठीक है, पर मंथ के हिसाब से। तो वो यहाँ पर सौ रुपये के हिसाब से अपनी एसआईपी चला सकते हैं। कहने का मतलब है इसमें सौ रुपए से अपनी एसआईपी का खाता खोल सकते हैं। इसकी रेटिंग की बात कर लेते हैं। इसकी जो रेटिंग है वो है यहाँ पर थ्री थ्री की रेटिंग्स देखने को मिल जाती है। इसका फंड साइज है वो है यहाँ पर इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार, यानी कि अठारह हजार चार सौ उनहत्तर यानी कि करोड़ रुपए का इसमें फंड साइज है, जो कि काफी बड़ा अमाउंट हो जाता है। उसके बाद में आप यहाँ पर जैसे कि नीचे में देखने को मिल रहा है, अगर आप इसमें एसआईपी शुरू करते हैं जैसे कि एक ईयर में, ठीक है, यानी कि पाँच हजार रुपये पर मंथ ईयर यानी कि जमा करते हैं, तो अगर आप एक साल तक अपने पैसे को इसमें जमा करते रहते हैं और आपकी जो टोटल इसमें अमाउंट जमा होगी वो होगी साठ हजार, और आपको यहाँ पर जो उसके बाद में बीस परसेंट अगर आप इसमें जोड़ लेते हैं, लमसम अगर हम बीस परसेंट जोड़ते हैं तब, ठीक है, तो आपको यहाँ पर बहत्तर हजार बहत्तर हजार का आपको इसमें जो आपका बैलेंस है वो देखने को मिलेगा। कहने का मतलब है आपके साठ हजार जमा होंगे, बारह हजार रुपये आपको इसमें बढ़ जाएंगे, यानी कि पाँच हजार रुपये पर मंथ जमा करते हैं तब, ठीक है। तो मैं आपसे कहूँगा कि अगर आप एसआईपी चला रहे हैं, ठीक है, तो एसआईपी आप एक या दो साल तक चलाएं, ठीक है। फिलहाल तो एसआईपी अगर आप चला रहे हैं तो दो तीन साल से कम के लिए एसआईपी करें ही ना, ठीक है। और वो अलग बात होती है जैसे कि मजबूरी की वक्त आपको एसआईपी तोड़ना पड़ती है, ठीक है। तो अगर आप एसआईपी कर रहे हैं तो कम से कम दो से तीन साल चलाएं और अधिक भी चला सकते हैं, जैसे कि आप जितने लंबे समय के लिए चलाना चाहें तो चला सकते हैं, ठीक है, पर एक दो साल से तो आप कम के लिए एसआईपी करें ही ना, ठीक है। तो इसमें यह है, क्योंकि मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि इसमें कम समय के लिए अगर आप एसआईपी करेंगे तो आपको इसमें प्रॉफिट है वो बहुत कम देखने को मिलेगा, ठीक है। इसी के साथ में अगर यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, अगर आप लंबे समय के लिए करते हैं तो आपको इसमें अधिक प्रॉफिट देखने को मिलेगा, क्योंकि जो आपकी अमाउंट है तो पाँच हज़ार ऐड होगी, ठीक है। फिर उसके बाद में फिर अगले मंथ होगी पाँच हज़ार, तो आपके दस हज़ार होंगे, तो उस पर लगातार उसी हिसाब से आपको जो ब्याज है वो बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूं कि आप इसमें छोटी-छोटी अमाउंट जमा करके और आप एक बड़ी अमाउंट बना सकते हैं। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं वन टाइम, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर देता हूँ वन लाख, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अगर आप एक लाख रुपए इसमें जमा किए हुए होते, यानी कि आज की ही डेट में 2023 में, ठीक है, तो आपका जो एक लाख रुपए था वो तो इन्वेस्ट हुआ हुआ होता ही होता, इक्यावन हजार नौ सौ सत्तर रुपए का आपको यहाँ पर प्रॉफिट होता आज की डेट में, अगर आपने 2023 में आज की ही डेट में एक लाख रुपए अपने निवेश किए होते तब, ठीक है। इसी के साथ में हम बात कर लेते हैं नीचे की तरफ, मैं आपको स्क्रॉल करके यहाँ पर बता देता हूँ सारी चीज़ें।
आप इसका फाइनेंस चेक कर सकते हैं, जो कि आपको इसमें ग्राफ देखने को मिल रहा है, ये ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पर जो भी इसकी रैंक है, रिटर्न एंड रैंक, ठीक है, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि एक ईयर में बावन प्रतिशत तक दिया है, वो तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। तीन ईयर में इसने 20 और पाँच ईयर में इसने 25 और लमसम अगर आप पाँच से 10 साल 20 साल के लिए करते हैं तो आपको इसमें 20 से तो कम मिलेगा ही नहीं, ठीक है। अब ये मैं आपको बता दूं, जैसे कि कुछ लोग एफडी करते हैं, ठीक है, तो एफडी में आपको कितना मिलता है? एफडी में मिलता है जैसे कि सात पॉइंट पच्चीस मिल जाता है या फिर साढ़े सात परसेंट मिल जाता है, तो इतना ही मिलता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप इसमें 10 साल 20 साल इसमें पैसे को रहने भी देते हैं तो आपको इसमें 20 परसेंट मिलेगा। अब काफ़ी लोगों को ये यहाँ पर कंफ्यूजन होगी, जो कि यहाँ पर 2024 में एक अपडेट आया है कि आपको 12.5 यानी कि टैक्स के रूप में गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। तो इसकी जो कैलकुलेशन है वो कुछ अलग तरीके से होती है, ठीक है, क्योंकि अगर आप इसमें से 12.5 देंगे तो आपको बचेगा क्या, इसमें साढ़े सात ही परसेंट बच रहा है, ठीक है। तो आप कहेंगे कि हम एफडी कर देते हैं, इसमें रिस्क क्यों लें, ठीक है। तो इसकी जो कैलकुलेशन है वो कुछ अलग तरीके से होती है और इस पर मैंने आपको एक डिटेल video बना दी है, उस video को देख लीजिएगा, तभी आप अच्छी तरीके से समझ जाएंगे, ठीक है, और आपको इसमें कितना प्रॉफिट होता है, क्योंकि काफ़ी लोगों को इसकी जो कैलकुलेशन है वो यहाँ पर समझ में नहीं आती है, ठीक है। यहाँ पर आप कैटेगरी एवरेज देख सकते हैं कितना कितना यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप रैंक विथ इन कैटेगरी देख सकते हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस रेट, इसे एक सिक्योरिटी चार्ज भी बोल सकते हैं। तो यही होता है एक्सपेंसेस रेट, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, एक्सपेंसेस रेट यही होता है। अब ये आपका अगर आप रेगुलर के थ्रू जाते हैं तो ये आपका यहाँ पर अधिक होगा, पर हम डायरेक्ट के थ्रू जा रहे हैं, कहने का मतलब है इस mutual fund में हम अपना पैसा खुद ही इन्वेस्ट कर रहे हैं और हम एनएबी को खरीद रहे हैं। और ऐसे में हम रेगुलर के थ्रू जाते तो यहाँ पर हम एक एजेंट को बाय करते और वो एजेंट क्या करता, mutual fund में पैसे को निवेश करता, उससे जो भी एनएबी मिलती वो खरीद के हमें देता, ठीक है। तो ऐसे में जो है जो एक्सपेंसिव रेट है वो हाई हो जाता है, और हाई होने का मतलब है कि जो हमने एक एजेंट बाय कर लिया उससे वहां पर कुछ पैसा जाता है और वो यहीं से ही होता है एक्सपेंसिव रेट के कारण, ठीक है। अब वो उसे हम पैसे को हम नहीं देंगे उस एजेंट के लिए, वो company देगी जिस company में उसने पैसे को इन्वेस्ट किया है। और इसी वजह से जब भी अगर आप ब्रांच जाते हैं या फिर बैंक जाते हैं और आप mutual fund में पैसे की इन्वेस्ट करने की वहां पर बात करते हैं तो वो आपको डायरेक्ट रेगुलर ही प्लान दिखाते हैं, क्योंकि उन्हें रेगुलर प्लान में फ़ायदा होता है ज़्यादा, ठीक है। पर हम ऐसा क्यों करें, क्योंकि हमें जानकारी है कहाँ से हमें mutual fund को पैसे को इन्वेस्ट करना है और कैसे एनबी को बाय करना है, तो मैं आपको बता ही रहा हूं। तो इस तरीके से आप यहां पर कर सकते हैं। इस पर मेरी पहले ही डिटेल video बनी हुई है कि आप ग्रो यानी कि ग्रो ऐप के थ्रू आप किसी भी mutual fund में पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं और एनबी को खरीद सकते हैं। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि आखिर मैंने दो कॉन्ट्रा फंड में अपने पैसे को इन्वेस्ट कर रखा है, ठीक है। अब यहां पर आप देख सकते हैं exit load. Exit load actually में क्या होता है, जैसे कि एक साल से पहले अगर आप पैसे को विड्रॉल करते हैं तब, ठीक है। कहने का मतलब है एक साल से अगर आपका पैसा, आपने पैसे को इन्वेस्ट किया और उसके बाद एक साल हुआ, ठीक है, तब तो ठीक है, तब तो आपको एग्जिट लोड नहीं लगेगा। अगर एक साल नहीं हुआ है, चाहे 11 मंथ आपके 29 या फिर 28 या फिर 25 ही दिन क्यों ना हो गए हों, ठीक है, फिर भी आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड लग जाएगा। तो कहने का मतलब है एक परसेंट तो वो लगेगा और इसी के साथ में जो पैसा आप विड्रॉल करेंगे वो आ जाएगा शॉर्ट टाइम में। तो शॉर्ट टाइम में आपको यहाँ पर 21 परसेंट का टैक्स लग जाएगा, यानी कि एक परसेंट ये और 20 परसेंट वो शॉर्ट टाइम लगेगा, तो आपको 21 परसेंट आपको टैक्स पे करना पड़ेगा सारे ही पैसे पर, ठीक है। तो अगर आप, इसी वजह से मैं कह रहा हूं, अगर आप mutual fund में पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं तो कम से कम आप एक साल के लिए करें, ठीक है। और एक साल से कम के लिए सोच रहे हैं एक भी दिन के लिए, तो आप पैसे को इन्वेस्ट मत कीजिएगा। उसके बाद में आप यहां पर देख सकते हैं टैक्स, जो कि मैंने आपको अभी बता रहा था कि शॉर्ट टाइम और लॉन्ग टाइम, ठीक है। तो आप यहां पर देख सकते हैं जो कि अगर आप अपना जो पैसा है वो रिडीम करते हैं, अगर आप एक साल से पहले पैसे को विड्रॉल करते हैं तो आपको यहां पर रिटर्न यानी कि पैसे को निकालते हैं तो आपको टैक्स है वो 20 परसेंट लगेगा। इसी के साथ में अगर आप एक साल या फिर एक साल से ऊपर समय के लिए पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, यानी कि एक साल या फिर एक साल से अधिक समय हो जाता है आपके पैसे को इन्वेस्ट हुआ, तो आपको वहां पर सारे पैसे पर नहीं, आपने जो पैसा इन्वेस्ट किया हुआ, ठीक है, जो भी आपने पैसा इन्वेस्ट किया है एक लाख दो लाख या फिर एसआईपी शुरू कर रखी है, तो जो आपने पैसा उसमें इन्वेस्ट किया है उस वो पैसा आपका निकाल दिया जाएगा एक तरफ, ठीक है। उसके बाद में आपको यहां पर देखने को मिल रहा है यानी कि एक पॉइंट पच्चीस लाख, यानी कि एक लाख यानी कि एक लाख पच्चीस हजार। तो आपको इसमें जो भी आपका प्रॉफिट हुआ होगा एक लाख पच्चीस हजार रुपए वो निकाला जाएगा। उसके बाद में आपको यहां पर देखने को मिल जाता है बारह पॉइंट फाइव, तो बारह पॉइंट फाइव फिर आपको टैक्स इसमें पे करना पड़ेगा, ठीक है। जो कि अगर आपका यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है तो आपको टैक्स भरने में कोई बुराई नहीं है। और इससे टैक्स को किस तरीके से हम बचा सकते हैं, इस पर मेरी पहले ही video बनी हुई है, तो आप उस video को देख सकते हैं। और आप चाहते हैं कि मैं इस पर दूसरी video बनाऊं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं इस पर आपको एक दूसरी video बनाकर दे दूंगा। तो चलिए अब हम यहाँ पर और नीचे की तरफ आते हैं। नीचे की तरफ आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि फंड मैनेजमेंट, कहने का मतलब है जिस mutual fund में आप पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसका एक, एक या फिर दो यहाँ पर mutual fund manager होता है, ठीक है। वो आप यहाँ पर नाम देख सकते हैं, कौन सा पर्सन है और किस यानी कि कितने साल से वो इस mutual fund को मैनेज कर रहा है, ठीक है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं 2023 में, ठीक है, जो कि अमित, और आप यहाँ पर भी देख सकते हैं 2017 में रखा गया है। और इसी के साथ में इनकी जो क्वालिफिकेशन है वो क्या-क्या है, वो चीज़ आप इनके बारे में यहाँ से जान सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कौन-कौन सी यहाँ पर डिग्री है और जो कि आपको सारी जानकारी आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद में हम और ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हैं, जैसे कि अमित है तो हम अमित की यहाँ पर जो भी क्वालिफिकेशन है वो चीज़ हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर सारी जानकारी को ले सकते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पर और स्क्रॉल करते हैं तो बाकी की जो डिटेल्स है वो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है फंड हाउस कॉन्टैक्ट डिटेल्स, ठीक है। तो आप यहाँ पर इस पर सिंपली क्लिक करके और आप यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं, किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत है तब, ठीक है। तो इस तरीके से तो आप समझ गए होंगे कि ये mutual fund कुछ काम करते हैं, ठीक है। क्योंकि ये mutual fund में अगर आप पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं तो अगर आप अधिक समय के लिए करेंगे तभी आपको इसमें प्रॉफिट देखने को मिलेगा। क्योंकि अगर हम पैसे को इन्वेस्ट करेंगे, जो mutual fund manager हैं वो हमारे पैसे को प्रॉपर्टीज जैसे कि काफ़ी सारी जगह है वो वहाँ पर पैसे को इन्वेस्ट करेंगे और तब उनसे जो हमें return मिलेगा वो हमें देखने को मिलेगा। तो आपको कहने का मतलब है अगर आप इस mutual fund में पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर थोड़ा धीरज और कुछ लंबे समय के लिए इंतजार करना पड़ेगा, तभी आप प्रॉफिट ले सकते हैं। तो पहले तो था कि हमारा ये mutual fund, ठीक है। अब चलिए चलते हैं हम दूसरे mutual fund की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कोटक इंडिया यूक्यू कॉन्ट्रा फंड, ठीक है। इसमें भी मैंने यहाँ पर पैसे को अपना इन्वेस्ट कर रखा है, ठीक है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब यहाँ पर ये क्या है और इसने कितना return दिया है, जैसे कि देख सकते हैं तीन ईयर में भी इसने बाईस पॉइंट जीरो अस्सी प्रतिशत का यहाँ पर return दिया है। और एक साल की बात कर लेते हैं तो इसने दिया है उनचास पॉइंट छियासी प्रतिशत का यहाँ पर return. कहने का मतलब है अगर आपने इस mutual fund में जैसे कि ये है, मैं यहाँ पर कर देता हूँ एक लाख वन टाइम में, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम एसआईपी की बात कर लेते हैं, एसआईपी कर लेते हैं। अगर आपने पाँच हजार रुपये इसमें इन्वेस्ट किए होते पर मंथ एक साल तक, ठीक है, तो इसमें जो एसआईपी की जो अमाउंट बैठती वो बैठती आपकी साठ हजार, और इसी के साथ में आपको इसमें नौ हजार तीन सौ साठ रुपए का आपको इसमें प्रॉफिट देखने को मिलता। तो कहने का मतलब है उससे आपको इसमें कम देखने को मिल रहा है थोड़ा सा, ठीक है। पर अगर आपने एक लाख रुपए इसमें निवेश किए होते डायरेक्ट ही, ठीक है, तो आपकी आज की डेट में 2023 में आज की डेट में अगर आपने पैसे को इसमें इन्वेस्ट किया हुआ होता, ठीक है, एक लाख रुपए, तो कहने का मतलब है आज की डेट में उन पैसों की जो वैल्यू होती वो होती एक लाख उनचास हजार आठ सौ साठ रुपए, ठीक है। तो आप यहां पर समझ सकते हैं कि आखिर ये कितना return दे रहे हैं आज की डेट में, ठीक है। बाकी की बातें हम कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर एक्सपेंसिव जो रेट वगैरह है, जैसे कि इसमें आपको पचपन परसेंट देखने को मिल रहा है, जैसे कि ये है, ठीक है। इसी के साथ में आपको एग्जिट लोड इसमें कम समय के लिए है, ठीक है। जैसे कि खुदा ना खास्ते अगर आपको तीन मंथ या चार मंथ बाद आपको पैसे विड्रॉल करने की जरूरत पड़ जाती है तो आपको शॉर्ट टाइम तो वो तो लगेगा ही लगेगा आपको बीस परसेंट, पर आपको इसमें एग्जिट लोड नहीं लगेगा नब्बे दिन के बाद, ठीक है। तो इसमें ये आपको ये एक चीज है जो कि आपको इसमें प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, ठीक है। पर इससे कोई प्रॉफिट नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि अगर आप एक साल से पहले पैसे को निकालेंगे तो आपको बीस परसेंट लगेगा, ठीक है। पर कभी ऐसा पड़ जाता है कि हमें मजबूरी में पैसे को निकालना पड़ता है तो हमारा ये एक परसेंट बच जाएगा, ठीक है। हमें वहां पर इक्कीस देना पड़ जाता है, यहाँ पर हमें बीस ही देना पड़ेगा। बाकी की सारी जानकारी है वो सेम है, तो मुझे नहीं लगता है कि मुझे ये आपको बताने की जरूरत है, ठीक है। यहाँ पर आप जो भी फंड मैनेजर हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, नाम पढ़ सकते हैं, ठीक है, और उनकी क्वालिफिकेशन भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। यहाँ से वही चीज़ है कि आप जो भी फंड हाउस कॉन्टैक्ट डिटेल है वो आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। पर ये पब्लिक ही है, आप कहीं से भी देख सकते हैं, ठीक है इसे। उसके बाद में हम चलिए चलते हैं तीसरे वाले की तरफ, जो कि इसमें भी मैंने यहाँ पर अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर ये आ जाता है S B I contra direct plan growth, ठीक है। इसमें अगर आप पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तीन साल के लिए तो आपको यहाँ पर जो return मिल रहा है वो मिल रहा है पच्चीस पॉइंट उनतीस। कहने का मतलब है अगर आप इसमें एक साल के लिए पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो आपको इकतालीस पॉइंट सैंतालीस प्रतिशत का ही आपको इसमें return देखने को मिल रहा है, ठीक है। और जो इसकी एनएवी है वो यहाँ पर डाउन हो गई है और इसमें मैंने पैसा लगाया था, पहले लगाया था साढ़े तीन लाख रुपए, वो भी मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ। जैसे कि ये है, और मैंने ग्रो ऐप के भी थ्रू लगाया है, ठीक है। पर पहले मैंने लगाया था रेगुलर के थ्रू, क्योंकि पहले मुझे इतनी mutual fund के बारे में जानकारी नहीं थी, करीब दो तीन साल पहले, ठीक है। पर अब यहाँ पर जैसी जानकारी मुझे हो गई तो मैंने रेगुलर को यानी कि एजेंट को बीच में से हटा दिया और उसके बाद में यहाँ पर जो पैसा था मैंने खुद डायरेक्ट ही mutual fund में लगा दिया, ठीक है। अब जो भी प्रॉफिट होगा वो सारा का सारा हमें ही मिलेगा, यानी कि एजेंट को नहीं मिलेगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, अगर आपको यहाँ पर देखने को मिले तब, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, देख सकते हैं तो sbi का है, ठीक है, और मैंने यहाँ पर अपना पैसा इसमें निवेश कर रखा है, ठीक है। तो कहने का मतलब है मैंने इसमें भी पैसा निवेश कर रखा है। और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, जैसे कि आप इसमें एसआईपी है वो 5000 से, सॉरी कि अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट लमसम अमाउंट यानी कि एक टाइम में अगर आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आप इसमें 5000 से ही कर पाएंगे, इससे आप कम में नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और आप यहाँ पर एसआईपी की बात कर लेते हैं, एसआईपी आप पाँच सौ रुपये से इसमें स्टार्ट कर सकते हैं और जिसकी एनएवी है वो है चार सौ सत्ताईस पॉइंट चौबीस। इसी के साथ में इसकी रेटिंग है वो आप देख सकते हैं, बहुत बढ़िया रेटिंग आपको इसमें देखने को मिल रही है, ठीक है। और यहाँ पर जो फंड साइज है वो बहुत ही अधिक है, कहने का मतलब इकतालीस हजार तीन सौ छब्बीस पॉइंट तिरसठ करोड़ रुपए का इसमें फंड साइज है, जो कि बहुत बड़ी अमाउंट हो जाती है आज की डेट में, ठीक है। इसके बाद में हम यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं। स्क्रॉल करने के बाद अगर आपने इसमें एक लाख रुपए निवेश किए हुए होते तो एक लाख रुपए आपका जमा होता और आपको इसमें प्रॉफिट होता इकतालीस हजार चार सौ सत्तर रुपए का आपको प्रॉफिट होता। टोटल डेट यानी कि आज की डेट में एक लाख रुपए की वैल्यू होती है अगर आपने 2023 में आज की डेट में अगर आपने पैसे जमा किए हुए होते एक लाख रुपए, तो उन पैसों की वैल्यू होती एक लाख इकतालीस हजार चार सौ सत्तर रुपया, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में चलिए और आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके दिखाता हूँ। यहाँ पर वही चीज़ है, एनालिटिक्स देख सकते हैं, तो इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बता दिया है। अगर आपको लग रही है कोई बात छूट रही है तो आप मुझे अपना जवाब कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, तो अगली video से मैं आपको उन सवालों के जवाब आपको दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है जैसे कि return एंड रैंकिंग्स, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ईयर में इसने इकतालीस दिया है, तीन ईयर में इसने दिया है पच्चीस और पांच ईयर में इसने दिया है बत्तीस पॉइंट फाइव प्रतिशत, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर हम और स्क्रॉल कर देते हैं। यहाँ पर वही है एक्सपेंसिव जो रेट है, यानी कि इसे हम सिक्योरिटी चार्ज भी बोल सकते हैं, ठीक है, जो कि मैंने आपको बता दिया है पीछे, तो इसका है जीरो पॉइंट अट्ठावन प्रतिशत। इसी के साथ में आप यहाँ पर देख सकते हैं एग्जिट लोड यानी कि वन ईयर के लिए है, यहाँ पर डेट देख सकते हैं और वही यहाँ पर return देखने को मिल रहा है। कहने का मतलब शॉर्ट टाइम पे आपको 20% देना होगा, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। और लॉन्ग टाइम पर आपको यहाँ पर यानी कि एक पॉइंट पच्चीस लाख रुपए का आपको इसमें छूट हो जाएगा, बाकी का आपको 12.5 प्रतिशत का आपको टैक्स पे पर यानी कि भरना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप जो भी फंड मैनेजर हैं वो आप देख सकते हैं, दिनेश और प्रदीप, ठीक है, जो कि इसके फंड मैनेजर हैं। तो वो चीज आप यहाँ पर देख सकते हैं, इनकी क्वालिफिकेशन वगैरह, ठीक है। अगर आप इसमें ज़्यादा जा, अधिक जानना चाहते हैं तब ठीक है। वही इसमें आपको यहाँ पर फंड हाउस कॉन्टैक्ट डिटेल्स देखने को मिल जाती है, ठीक है। बाकी का इसमें और कुछ भी नहीं है। तो चलिए बाकी की डिटेल्स है मैं आपको दिखा देता हूं, जैसे कि मैंने यहाँ पर कौन-कौन से mutual fund में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है। ग्रो ऐप को मैं यहाँ पर ओपन करता हूं सबसे पहले तो। अब ग्रो ऐप के ही थ्रू आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। और आपको मैं यही बता दूं, अगर आप ग्रो ऐप के थ्रू पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको कौन-कौन सी सावधानियां यहाँ पर बरतनी है। अगर आप mutual fund में या फिर एसआईपी शुरू कर रहे हैं तब आपको अपने ग्रो ऐप के वॉलेट में पैसे को जमा करना नहीं है, क्योंकि ग्रो ऐप का जो वॉलेट है वो कुछ इस तरीके से काम करता है कि आप इससे mutual fund या फिर एसआईपी स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। इससे आप शेयर बाजार में ही पैसा लगा सकते हैं। जैसे कि मैं इस पर सिंपली क्लिक कर रहा हूं तो आपको यहां पर देखने को मिल रहा है फोर यानी कि स्टॉक एफ एंड ओ, यानी कि आप यानी कि स्टॉक यानी कि किसी भी company के शेयर ही आप यहां पर बाय कर सकते हैं इस पैसे से, ठीक है। हालांकि ये पैसे यानी कि अगर आपका इसमें पैसा कभी भी आप इसमें ऐड कर भी देते हैं गलती से, ठीक है, तो आप 24 घंटे बाद उस पैसे को अपने अकाउंट में ले सकते हैं वापस, ठीक है। तो आपको ये भी यहाँ पर टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में चलिए मैं यहाँ पर अपना डैशबोर्ड पे जाता हूँ। डैशबोर्ड पे आने के बाद मैं यहाँ पर करता हूँ एक्सप्लोर, ठीक है। इस पर सिंपली मैं क्लिक करता हूँ तो मैंने यहाँ पर जो भी इन्वेस्ट किया है मेरी वॉच लिस्ट है जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कोटका में अपना पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट कर दिया है और S B I contra direct plan में भी, ग्रोथ में भी मैंने अपना पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट कर रखा है, ठीक है। यूनो एप्लीकेशन है, मैंने आपको वो एप्लीकेशन के भी थ्रू दिखाया है और आप यहाँ पर भी देख पा रहे हैं, ठीक है। इनमें कितना पैसा मैंने यहाँ पर इन्वेस्ट कर रखा है वो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसे कि SBI मैंने कॉन्ट्रा में पैसा इन्वेस्ट कर रखा है अभी, तो देख सकते हैं अभी मुझे यहाँ पर जीरो रिटर्न देखने को मिल रहा है। कहने का मतलब है मैंने अभी यहाँ पर जल्दी में ही अपने पैसे को इन्वेस्ट किया था। कहने का मतलब जब एनएबी की डाउन हुई थी ना, तब मैंने इसमें पैसे को इन्वेस्ट किया था, यानी कि बहत्तर सौ रुपये। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो यहाँ पर है सात हज़ार एक सौ उनचास पॉइंट अड़तालीस पैसे हैं। तो कहने का मतलब है अभी यहाँ पर ना तो प्रॉफिट हुआ है मुझे, ना तो यहाँ पर लॉस हुआ है, ठीक है। अब जैसे ही आप देख सकते हैं जो एनएबी है वो यहाँ पर डाउन है, ठीक है। जैसे ही एनएबी उछाल मारेगी और यहाँ पर मुझे प्रॉफिट देखने को मिलने लगेगा, ठीक है। इसी प्रकार आप यहाँ पूरे ग्राफ को देख सकते हैं कब डाउन हुआ है, किस तरीके से उठा है, तो आप एक यहाँ से अनुमान भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों जब भी अगर आप mutual fund में पैसे को इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो आप यहाँ पर ये देख लें कि आखिर उसकी जो एनएबी है वो कितनी हाई है और बड़ी है या फिर अभी घटी हुई है, इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छी लगी हुई। video अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।